नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Dibya katha और स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल Dibya katha पर। दोस्तों आज मैं बात करेंगे बुरे दिन से बचने के लिए बेहद चार सरल उपाय। चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में। यदि आप पर ग्रह नक्षत्र की बुरी दशा चल रही है और आप, आप संकटों से घिर रहे हैं, ये भी हो सकता है कि पिछले कई माह से आपकी समस्या से घिरे हुए हैं, एक के बाद संकट आते ही रहते हैं और बताइए यहाँ बताए गए उपायों को अवश्य आजमाइए। टोना कह, कहने से अक्सर लोग ये समझते हैं कि यह कोई तांत्रिक या जादू होने वाली बात होगी, लेकिन ये सर्वथा गलत की बात है। ज्योतिष शास्त्र में लाल किताब के सात्विक टोटके रहते हैं, उन्हें आप उपाय कह सकते हैं। बहुत से बहुत लोग इस उपाय से और से बहुत लाभ ले चुके हैं, लेकिन ये उपाय करने से किसी भी प्रकार की कोई बुराई नहीं है। चलिए जानते हैं एक के एक करके उन उपायों के बारे में। पहला उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करना। चालीसा का नियम से पढ़ना चाहिए। संध्या वंदन के साथ हनुमान चालीसा का पढ़ना चाहिए। संध्या वंदन घर में या मंदिर में भी शाम की सुबह करी जाती है। पवित्र और शांतिपूर्वक हनुमान चालीसा पढ़ने से हनुमान जी की विशेष कृपा की प्राप्ति होती है, जो हर संकट की अनहोनी को भी दूर करती है। अगर हो सके तो हनुमान जी के पढ़ने के बाद कपूर की आरती अवश्य करनी चाहिए। दूसरा उपाय, नारियल का उतारा। पानीदार एक नारियल ले और उस अपने ऊपर इक्कीस बार बारे। बारने के बाद उसे किसी भी देव स्थान पर जाकर अग्नि में जला दे। ये उपाय करने से परिवार के जिस सदस्य पर संकट हो उसे को ऊपर बारे। ये उपाय किसी मंगलवार या शनिवार को करना चाहिए। पांच शनिवार ऐसा करने से जीवन में अचानक आए कष्ट से छुटकारा मिलेगी। यदि ये किसी सदस्य की सेहत खराब है तो उसके लिए ये उत्तम उपाय है। तीसरा उपाय, मछलियों के खिलाइए। कागज़ों पर छोटे छोटे अक्षरों पर राम राम लिखे। अधिक से अधिक संख्या में नाम लिखकर सबको अलग अलग काट ले। अब आटे को की छोटी छोटी गोलियां बनाकर एक एक कागज़ उनमें लपेट ले और नदी, तालाब या पोखरी में जाकर मछलियों को और कछुए कछुए को डाल दे और चींटियों को भुने हुए आटे में खिलाइए। और और इस उपाय से करने से हर किसी हर तरह की ग्रह दोष, बाधा, कर्ज मुक्ति से मिलती है। चौथा उपाय, जल अर्पण। एक तांबे के लोटे जल में और उसमें थोड़ा सा जल लाल चंदन मिला ले। उस पात्र को सिराने पर रखकर रात को सो जाइए। प्रातः उठकर सबसे पहले उस जल को तुलसी के पौधे में चढ़ा दे। ऐसा कुछ दिनों का तक करने से धीरे धीरे आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। पांचवा उपाय, छाया दान करें। शनि शनिवार को एक कांचे की कटोरी ले, उसमें सरसों का तेल सिक्का डालकर अपनी परछाई देखे और उस तेल को मांगने वाले को दे दे और या किसी शनि मंदिर में जाकर कटोरी सहित रखकर आए। ये उपाय कर कम से कम पाँच शनिवार करें तो आपकी शनि पीड़ा में शांत होगी हो जाएगी और शनिदेव की कृपा शुरू होने लगेगी। आप सभी को इसी तरह हमारे vedio अच्छी लग रही है तो हमारे इस चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।